हेलो दोस्तों, आप सभी के बात करेंगे यहाँ पर Cadila Healthcare के बारे में। दोस्तों, इस स्टॉक में एक लेटेस्ट अपडेट आया, उसके बारे में यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे वैक्सीन से रिलेटेड। और आपको बता दो कि एक्चुअली स्टॉक में आगे गिरावट कितनी होगी और दोस्तों उसके पीछे बड़ा रीज़न कौन सा है और कंपनी में आपको दोस्तों सावधान रहकर ही चलना चाहिए। मैं आपको कुछ चीज़ें बताऊंगा, आपको ये एक्टिविटी दोस्तों आने वाले समय में देखने को मिलेगी, इसलिए यहाँ पर बी रेडी और बी फोकस दोस्तों। जिनके पास भी Cadila Healthcare का शेयर अवेलेबल है वो यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग कर कर ही चलना। तो चलिए देख लेते हैं, वीडियो पसंद आए, मेरे एफर्ट अच्छे लगे तो ही दोस्तों यहाँ पर लाइक सब्सक्राइब कर लेना। जैसे कि आपको बता दूं, इस स्टॉक में हमें पता है कि गिरावट काफ़ी तेज़ी से देखने को मिली है और दोस्तों आज भी यहाँ पर हम फोकस करें तो नज़र आता है कि स्टॉक ने गिरावट भी दिखाई है और वो भी कितनी देखिए तीन साढ़े तीन परसेंट की। और यहाँ पर मार्केट से देखिए जो एक्सपेक्टेशन थे, जैसे मार्केट तो अभी प्रॉफिट बुकिंग में है, बट यहाँ पर आप देख सकते हैं मार्केट तो प्रॉफिट बुकिंग करेगा। यहाँ पर इस शेयर ने दोस्तों अप ट्रेंड दिखाना चाहिए क्योंकि इसके अंदर अच्छी न्यूज़ है और कंपनी का बिजनेस भी यहाँ पर ज़रूरत वाली चीज़ों का है। देखिए फार्मा में भले यहाँ पर कोई ग्रोथ नहीं है सेक्टर में, बट यहाँ पर इस कंपनी के पास बड़ा एडवांटेज अवेलेबल है, तो इसको यहाँ पर ऐसा ग्रोथ का जो परफॉर्मेंस है दिखाना चाहिए। बट ये स्टॉक देखिए गिरावट कर कर ये स्टॉक 490 तक आया दोस्तों और उसके बाद में यहाँ पर देखिए ये जो अप ट्रेंड है करने की कोशिश कर रहा था, बट मार्केट क्लोज हो चुका है। इस स्टॉक में आपको तेज़ी ज़रूर देखने को मिलेगी, बट उसके अंदर यहाँ पर आपको टाइम पीरियड देना पड़ेगा। वो टाइम पीरियड भी मैं आपको डिस्कस करूंगा, अभी क्या है चीज़ें वो समझना। ये देखिए दोस्तों, पिछले यहाँ पर एक महीने की बात करें तो 9 से 10% Cadila Healthcare का शेयर डाउन है और एक्चुअली इसके पीछे वजह है दोस्तों डिले। यहाँ पर जो कंपनी तरफ से जितनी यहाँ पर कोशिश थी वो हो चुकी है, रेडी, सब कुछ रेडी, बट यहाँ पर गवर्नमेंट का दोस्तों डिले चल रहा है। एक याद रखना, अभी डिले कैसा चल रहा है, क्या चीज़ें हैं यहाँ पर, क्या हो रहा है, 19-20 क्या चीज़ें चल रही है, वो यहाँ पर आपको समझना पड़ेगा। अब इसमें जैसे आज के वॉल्यूम परसेंटेज की भी बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आपको बता दो नजर आएगा, देखिए इसमें 5,70,000 क्वांटिटी का यहाँ पर trading बोल तो खरीदारी एक्चुअली जो पोर्टफोलियो में निवेशक ने खरीद कर रखी है। इसके पीछे भी वजह है इसके क्वार्टर टू के रिजल्ट, वो भी अभी आने वाले हैं 29 अक्टूबर को। तो आज यहाँ पर दोस्तों 28 तारीख है और यहाँ पर आप देख सकते हैं 28 तारीख के बाद अभी बोले तो कल ही इसके रिजल्ट अभी प्रेजेंट करने वाला है स्टॉक, इसलिए यहाँ पर लोगों ने माल उठाया। और देखिए गवर्नमेंट टैक्स जो यहाँ पर बता रही है with Zydus Cadila for its COVID nineteen vaccine pricing. यहाँ पर बातचीत चल रही है कि यहाँ पर कोविड नाइन्टीन के जो वैक्सीन का प्राइस है उसके बारे में। ये सभी चीज़ें किसने बताई दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ जो हेल्थ मिनिस्ट्री है क्या उनके तरफ से। और यहाँ पर आपको बता दूं, अभी ऐसा ही प्राइस की बात हो होकर मैं आपको बता दूं कहाँ तक चलेगी ये भाई, मैं आपको क्लियर बताना चाहूँगा। देखिए आपको यहाँ पर क्या लगता है वो आपका पॉइंट ऑफ व्यू रहेगा, बट मेरा मैं आपके आगे रखना चाहूँगा। ये ऐसा ही डिले होते होते मैं आपको बताना चाहूँगा 2022 आएगा जनवरी महीना।
तब आपको एक्चुअली ये पूरे वैक्सीन का जो प्रोग्राम है क्या आपको प्रैक्टिकल में देखने को मिलेगा। इसलिए कह रहा हूँ कि आप यहाँ पर थोड़ा और ज़्यादा टाइम पीरियड देने के लिए आपका यहाँ पर माइंडसेट बना लेना दोस्तों, क्योंकि ये स्टॉक ऐसा ही करने वाला है और यहाँ पर ये नज़र भी आ रहा है। इसलिए आपको बता दो कि यहाँ पर हेल्थ मिनिस्ट्री सुन सुन बोल रहे, बोल तो यहाँ पर देखिए कमिंग सुन की बात जो चल रही है, आने वाला है आने वाला है, बट अभी तक आया नहीं। और आपको ये मैं क्लियर ही कर दे रहा हूँ कि आप यहाँ पर याद रखिए कि आने वाले समय में आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। बोल तो अभी देखिए अभी चल रहा है कौन सा अक्टूबर महीना, उसके बाद नवंबर, दिसंबर और आने वाला जनवरी महीना, तब तक आपको यहाँ पर थोड़ा टाइम पीरियड देना पड़ेगा। और उसके अंदर आपको सडनली तेज़ी या कोई यहाँ पर बड़े न्यूज़ की वजह से भी तेज़ी देखने को मिले तो आप यहाँ पर उसके बारे में सोच सकते हैं कंपनी में करना क्या है। मुझे लगता है आप यहाँ पर ये सभी चीज़ें अंडरस्टैंडिंग करना। देखिए मैंने मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो रखा है, आप भी थोड़ा यहाँ पर गौर से सोचना दोस्तों कि कंपनी में ऐसा ही हो रहा है जैसे मैंने आपको बताया। और यहाँ पर आप खुद देखिए रिजल्ट की जो डेट है वो कल है, तो इसके लिए कल भी आप इसके ऊपर फोकस रख सकते हैं। रिजल्ट अच्छा है, मैं रिजल्ट को कंपेयर करके दिखाऊंगा कैसे आए कैसे नहीं। आप खाली फोकस रखना कि आपको यहाँ पर रिजल्ट से कैसा एक्सपेक्टेशन है वो आपको कल स्टॉक दिखा देगा। और यहाँ पर हम भी देखेंगे तो रिजल्ट अच्छे रहे तो उसके बाद में दोस्तों हमें रिजल्ट के बाद स्टॉक में इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी। Thank you so much, I hope आप सभी डिटेल्स समझ चुके होंगे।